गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज अपन बात करेंगे glucose का mannose में परिवर्तन conversion of glucose into mannose ठीक है? तो glucose का mannose में परिवर्तन के यहाँ पर क्या है कि टू मेथड्स हैं अपने पास, ठीक है? तो जो फ़र्स्ट मेथड है, वो क्या आता है? एपिमरीकरण यानी कि epimerisation ठीक है? तो अब इसमें क्या होता है कि भाई ये epimerisation पहले तो अपने इसका मीनिंग बात करते हैं। तो क्या होता है कि जिन दो आइसोमेरिक आइसोमेरिज्म जो होते हैं, यानी कि आइसोमेरिक होते हैं, समावयवी होते हैं, उनके क्या है कि सी टू यानी कि सेकंड नंबर कार्बन, ठीक है, कार्बन एटम का जो ओरिएंटेशन होता है, विन्यास या अपने ये बोले कि कॉन्फ़िगरेशन होता है, वो विपरीत हो तो उन्हें क्या कहते हैं, एपीमर कहते हैं। यानी कि जैसे अपन यहाँ पर अब छः कार्बन की चेन होती है, तो उसमें क्या है कि जो सेकंड नंबर कार्बन है, ठीक है, भाई glucose में क्या होता है कि <clears throat> aldehyde group होता है फर्स्ट कार्बन, और एल्डिहाइड ग्रुप के बाद जो सेकंड नंबर कार्बन है उस कार्बन पर क्या रहे कि <coughs> उसका जो विन्यास है यानी कि कॉन्फ़िगरेशन क्या हो, ऑपोजिट हो, तो उसे क्या, उन्हें क्या कहते हैं, एपीमर कहते हैं, ठीक है। अब किन्हीं दो एपीमरों के, यानी कि दो एपीमर जो होते हैं, उन एपीमरों में क्या है कि जो इंटरचेंज होता है, इंटरनल जो चेंज होता है, अंतर परिवर्तन जो होता है, उसको क्या बोलते हैं, एपीमरीकरण कहते हैं, ठीक है। जैसे उदाहरण के लिए अपन फॉर एग्जांपल यहाँ पर ले तो डेक्स्ट्रो जो glucose है, डेक्स्ट्रो glucose का डेक्स्ट्रो मैनेस mannose में क्या है कि मैं इनके दोनों के में क्या है कि जो सेकंड कार्बन परमाणु है उनका जो ओरिएंटेशन यानी कि जो कॉन्फ़िगरेशन है वो क्या है, ऑपोजिट होते हैं। अतः ये दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं, एपीमर होते हैं, ठीक है, <coughs> एपीमर होते हैं। <coughs> और इनमें क्या होता है कि glucose से mannose या mannose से glucose में परिवर्तन करने की जो प्रोसेस है यानी कि जो क्रिया है वो क्या होती है, एपीमरीकरण कहलाती है, ठीक है। तो अब इसके बाद अपन बात करें आगे, तो क्या होता है कि glucose को mannose में या mannose को glucose में अगर अपने को इंटरचेंज करना है, अंतर परिवर्तन करना है, तो इसके लिए क्या है कि जो रिएक्शन होती है, तो रिएक्शन की एक जो चेन है उसको संपन्न करते हैं अपन। रिएक्शन एक चेन होती है, रिएक्शन की एक चेन बनेगी यहाँ पर। तो उसमें क्या है कि भाई चेन में सबसे पहले क्या किया जाता है कि सबसे पहले ब्रोमीन जो वाटर है, ब्रोमीन वाटर से यानी कि यानी कि अपने यहाँ पर glucose का mannose में करते हैं या mannose का glucose में करते हैं। तो मान लें अपने फर्स्ट एग्जांपल यहाँ पर glucose से mannose का सिंथेसिस करेंगे यहाँ पर, तो उस कंडीशन में क्या है कि glucose को क्या करते हैं कि ब्रोमीन वाटर से क्या कराते हैं, ऑक्सीडाइज कराते हैं। तो ऑक्सीडाइज कराने पर क्या होगा कि आपको पता है कि जो एल्डिहाइडिक ग्रुप होता है वो कार्बोक्सिलिक ग्रुप में चेंज हो जाएगा, ठीक है। अब जो कार्बोक्सिलिक यानी कि यहाँ पर क्या होगा, कार, कार्बोक्सिलिक ग्रुप में चेंज होगा, तो मीन यहाँ पर क्या होगा, मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड यहाँ पर फॉर्म हो जाएँगे, यानी कि इसमें ये चेंज हो जाएगा glucose, ठीक है। अब glucose इसमें चेंज होने के बाद इन्हें क्या है कि अब ये जो एसिड यहाँ पर फॉर्म हुआ है मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड, तो इसको क्या करते हैं कि पिरिडीन के साथ जब हीट करते हैं तो क्या होता है कि ये एक दूसरे में क्या होते हैं, इंटरचेंज हो जाते हैं, ठीक है ना। यानी कि जो अपने यहाँ पर जब इसका ऑक्सीडेशन करेंगे तो यहाँ पर ग्लूकोनिक एसिड बनेगा, तो ग्लूकोनिक एसिड जो यहाँ पर फॉर्म होगा तो उसका क्या है कि अपन पिरिडीन की प्रेजेंस में अगर इसको हीट करेंगे तो उस कंडीशन में यहाँ पर क्या होगा कि जो इसके इनोल रूप और मैनोनिक एसिड यहाँ पर फॉर्म होंगे, जो क्या होते रहेंगे, इंटरकन्वर्ट होते रहेंगे, एक दूसरे में अंतर परिवर्तन होते रह जाते हैं। जिन्हें क्या है कि गर्म करने पर ये क्या हो जाते हैं कि इनका रिडक्शन हो जाता है, और रिडक्शन होने पर क्या है कि इनका क्या है, गर्म सॉरी गर्म करने के बाद क्या करते हैं, इनको इनका रिडक्शन करते हैं, और रिडक्शन करने पर क्या है कि जो अपने को उत्पाद यहाँ पर प्राप्त करना है, यानी कि इच्छित यौगिक, ठीक है, जैसे यहाँ पर क्या है कि glucose से mannose बना रहे हैं तो mannose आपको प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर वो एग्जाम्पल भी अपने glucose glucose से mannose का चेंज इंटरचेंज यहाँ पर एग्जाम्पल अपन लेंगे, ठीक है। फिर इसकी अपन अभिक्रिया बताएँगे। तो अपन ने यहाँ पर फर्स्टली इसकी डेफिनेशन पर बात करते हैं। तो इसमें क्या होता है कि जिन दो आइसोमेरिक समावयवियों के सेकंड कार्बन यानी कि सी टू कार्बन एटम का कॉन्फ़िगरेशन विन्यास विन्यास ऑपोजिट हो, विपरीत हो, तो उन्हें क्या कहते हैं, एपिमर्स। एपिमर्स कहते हैं या एपिमर कहते हैं, ठीक है। <coughs> आगे क्या बात होती है कि किन्हीं दो एपिमर्स एपिमर्स के इंटरनल चेंज अंतर परिवर्तन को क्या कहते हैं, एपिमरीकरण। एपिमरीकरण यानी कि epimerisation कहते हैं। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल क्या होता है कि डेक्स्ट्रो ग्लूकोज, डेक्स्ट्रो ग्लूकोज व डेक्स्ट्रोमेनोस, mannose के सी टू कार्बन एटम का कॉन्फ़िगरेशन, कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, ऑपोजिट, विपरीत होता है। अतः ये दोनों एक दूसरे, ईच अदर, एक दूसरे के क्या होंगे, एपीमर होते हैं। ठीक है, इसके बाद glucose का mannose या mannose का glucose, glucose में चेंज, चेंज करने की रिएक्शन या प्रोसेस, क्रिया, ठीक है, क्रिया एपिमरीकरण कहलाएगी। ठीक है, तो इनका चेंज होना ही अपने एक सिस्टम, सीधी सी एक क्या बोल सकते हैं लैंग्वेज यहाँ पर कि glucose का mannose में या mannose का glucose में इंटरचेंज होना या इंटर कन्वर्ट कन्वर्जन होना क्या है, एपिमरीकरण है। ठीक है, कहलाएगा। अब यहाँ पर क्या है कि अपने एक एग्जाम्पल से अब हम यहाँ पर बताएँगे।
डेक्स्ट्रोग्लूकोज से डेक्स्ट्रोमेनोस, mannose बनाने के लिए सर्वप्रथम फर्स्टली, सर्वप्रथम फर्स्टली क्या करते हैं, इन्हें ब्रोमीन वाटर, ब्रोमीन वाटर यानी कि ब्रोमीन जल से ऑक्सीडाइज, ऑक्सीकृत कराकर मोनोकार्बोक्सिलिक, मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड बनाए जाते हैं। ठीक है, मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड बनाए जाएंगे। फिर क्या करते हैं, इन एसिड्स को जब पिरिडीन, पिरिडीन के साथ हीट किया जाता है, पिरिडीन के साथ क्या करते हैं, हीट करते हैं, तो ये एक दूसरे में इंटरचेंज चेंज हो जाते हैं, हो जाते हैं, जिन्हें हीट करने पर, हीट सॉरी हीट करने के बाद, हीट करने के बाद रिडक्शन कराकर इच्छित कंपाउंड प्राप्त होता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर क्या है, ग्लूकोज डेक्स्ट्रो ग्लूकोज से डेक्स्ट्रो mannose का फॉर्मेशन। ठीक है, तो इसका फॉर्मेशन कैसे होगा, तो इसके लिए अपन क्या करेंगे कि सबसे पहले अपन क्या लेते हैं, डेक्स्ट्रो ग्लूकोज लेते हैं। तो डेक्स्ट्रो ग्लूकोज क्या होगी, ये हो गया इसका सेकंड नंबर कार्बन, ठीक है, सी एच ओ एच का होल थ्राइज और C H two O H, ठीक है। इसका क्या करते हैं, ब्रोमीन वाटर के साथ इसका ऑक्सीडेशन कराते हैं, B R two H two O, ठीक है, क्या होगा इसका ऑक्सीडेशन, ठीक है, ऑक्सीडेशन होगा तो क्या फॉर्म होगा यहाँ पर, ग्लूकोनिक एसिड यहाँ पर फॉर्म होगा। तो ग्लूकोनिक एसिड क्या होता है, C O O H C H O H C H O H का whole thrice C H two O H, ठीक है, ये क्या बन गया यहाँ पर, ग्लूकोनिक एसिड, ठीक है। अब ये जो ग्लूकोनिक एसिड है इसको क्या करते हैं, पिरिडीन के साथ हीट करते हैं, ठीक है। पिरिडीन के साथ जब हीट करेंगे तो यहाँ पर क्या होता है कि ये जो हाइड्रोजन एटम है ये क्या होता है, इस कार्बन पर जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर जो ऑक्सीजन के साथ जो डबल बॉन्ड है वो बॉन्ड क्या होगा यहाँ पर, यानी कि इस कार्बन पर दो क्या हो जाएंगे, ओ एच ग्रुप हो जाएंगे, ठीक है, जो इसका क्या रहेगा, इनोल इंटरमीडिएट यहाँ पर फॉर्म होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या फॉर्म हो जाएगा, C O H C H O H का whole thrice C H two O H, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये दोनों ग्रुप ओ एच और यहाँ पर भी ये ओ एच, ठीक है, कि यहाँ पर जो ऑक्सीजन के साथ यहाँ पर डबल बॉन्ड है तो उस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन यहाँ जाएंगे, तो इलेक्ट्रॉन सॉरी वो इलेक्ट्रॉन यहाँ आएंगे, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि ये यहाँ से ये रिलीज होकर के यहाँ जाएगा, तो बॉन्ड यहाँ पर इस तरह से ये डबल बॉन्ड फॉर्म हो जाएगा। अब ये क्या बन गया, इनोल इंटरमीडिएट, ठीक है, अब जो इनोल इंटरमीडिएट है ये पिरिडीन की प्रेजेंस में क्या होता रहेगा, इंटरकन्वर्जन होगा इसका, अंतर परिवर्तन। ठीक है, तो इससे क्या होगा, मेलोनिक एसिड यहाँ पर फॉर्म होता है। ठीक है, मेलोनिक एसिड कैसे फॉर्म होगा कि ये जो हाइड्रोजन है ये प्रोटॉन के रूप में यहाँ से रिलीज होगा और ये कहाँ आएगा, यहाँ पर आएगा। ठीक है, तो इस कंडीशन में यहाँ पर क्या फॉर्म हो जाएगा, C O O H C H O H, ठीक है, और आगे सी एच ओ एच का whole thrice C H two O H. अब अपन ने बोला है कि यहाँ पर क्या होगा, ये मैनोनिक एसिड यहाँ पर फॉर्म हो गया, मैनोनिक एसिड। ठीक है, अब इस मैनोनिक एसिड को हीट करेंगे, क्या करेंगे, हीट करेंगे। तो हीट करने पर यहाँ पर क्या बनेगा, गामा लैक्टोन यहाँ पर बनेगा। ठीक है, तो गामा लैक्टोन क्या होता है, C O C H O H C H O H C H C O H H C H two O H और यहाँ से और इसके बिटवीन क्या आ जाएगा, ऑक्सीजन ये। तो ये क्या फॉर्म हो गया, गामा लैक्टोन। ठीक है, गामा लैक्टोन फॉर्म हुआ। अब जो गामा लैक्टोन है इसका क्या करेंगे, रिडक्शन। ठीक है, तो रिडक्शन यहाँ पर two hydrogen molecule sorry atom यहाँ पर यूज होंगे, तो आपको क्या मिल जाएगा यहाँ पर, dextromannose, C H O C H O H C H O H का होल थ्राइस और C H two O H, क्या फॉर्म हो गया यहाँ पर, डेक्स्ट्रोमेनोस। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर क्या है कि glucose का डेक्स्ट्रो glucose का डेक्स्ट्रोमेनोस में इंटरचेंज होता है। इसी तरह से अपन क्या कर सकते हैं कि mannose से glucose का, यानी कि डेक्स्ट्रोमेनोस से डेक्स्ट्रो glucose में क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। तो ये अपन नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। ठीक है, thank you.